Hello my dear friends, once again welcome to your own YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम hernia के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। hernia सबको पता है, सबने नाम सुना है, मोस्टली hernia सबको पता होता है नाम, इस ये नाम तो कॉमन है, बट ये एग्जैक्टली होता क्या है, इसमें क्या चीज़ हो जाती है ऐसी, ये लोगों को नहीं पता है। कितने टाइप्स की होती है, इसका ट्रीटमेंट क्या है, कैसे सही होगी, ये काफ़ी लोगों को नहीं पता है। तो आइए hernia को देखते हैं कि क्या है ये। तो देखिए, जब बॉडी के अंदर की कोई पार्ट, ठीक है, बॉडी के अंदर की कोई पार्ट धक्का दे करके बाहर की मसल्स को या tissue को जो जनरली कमज़ोर हो गई हैं, उनको कमज़ोर होती ही हैं, उनको धक्का दे के क्या करते हैं, बाहर आने की कोशिश करते हैं, ठीक है। खुद को ढकेलते हैं अंदर से बाहर की तरफ या नीचे से ऊपर की तरफ या दाएँ से बाएँ की तरफ, किधर भी ढकेलें तो क्या होगा, उस एरिया पे अलग से स्वेलिंग दिखेगी, उस एरिया पे अलग सा उभरा हुआ कुछ दिखेगा। तो इस कंडीशन को hernia कहते हैं। Internal organ or other body parts protrudes through the wall of muscle that contains it, usually occur between chest and hips. Generally ये पूरी बॉडी में नहीं होता, जनरली ये चेस्ट से हिप तक के बीच में ही कहीं पर होता है। कभी किसी को ये थोड़ी सुना होगा कि पैर में hernia हो गया या हाथ में hernia हो गया। जनरली पेट के पास ही डॉक्टर्स चेक करते हैं, क्योंकि चेस्ट और हिप्स के बीच में ही ये hernia जैसी कंडीशन होती है। जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं यहाँ पे स्टोर हैं, स्टोर होते हैं, तो ये क्या करते हैं, जनरली उस वॉल को, उस मसल्स को प्रेस करके बाहर आने की कोशिश करते हैं जहाँ वो खुद पे रहते हैं, ठीक है। तो उभरा हुआ सा अलग सा दिखता है। तो अगर मैं इसका एक छोटा सा एग्जांपल दिखाऊं तो आप लोग, आप देखते होंगे कुछ लोगों की belly button एकदम से बाहर निकली हुई होती है। तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि वो hernia है, बट हाँ, वो belly button बाहर जैसे निकली हुई आपने कभी-कभी देखी होगी किसी की, तो उस तरह का कंडीशन हो जाता है। अब ये टाइप्स कितने टाइप्स की होती हैं, तो पहले है inguinal hernia. देखिए, inguinal canal होता है, मेल में भी होता है और फीमेल में भी होता है, लेकिन ये जो वाली hernia है ना, ये मेल्स में ज़्यादा होती है। Inguinal hernia, inguinal canal क्या होता है, passage for spermatic cord and blood vessels in men. Mens में spermatic cord और ब्लड वेसल्स के लिए ये रास्ता होता है inguinal canal, जहाँ से स्पर्म ट्रैवल करते हैं, ठीक है। तो spermatic cord और ब्लड वेसल्स के लिए ये inguinal canal, और फीमेल्स में inguinal canal क्या करती हैं, womb को कैरी करने के लिए, womb को सहारा देने के लिए, ठीक है, उसको उसके लिए होती हैं, ठीक। जब बेबी, बेबी होता है, बेबी कंसीव होते हैं तब, तो उसको कहते हैं inguinal hernia. तो इस केस में inguinal hernia क्या होता है, inguinal जो कैनाल होती है वो साइड से बाहर आने की कोशिश करने लगती है, ठीक है। तो this is inguinal hernia. Femoral hernia की अगर बात करें, part of intestine protrudes at the top of inner thigh. Thigh को आप देख रहे हैं, आपकी जांघ जिसकी बात कर रहे हैं, तो जांघ के एकदम कॉर्नर में अगर आप एक नॉर्मल ह्यूमन स्ट्रक्चर देखें तो कुछ ऐसा होता है, ठीक है, तो ऐसा, ठीक है। तो ये वाली जो inguinal hernia होती है ये यहाँ पर कहीं अलग से स्वेलिंग आपको दिखेगी, और जो ये femoral hernia होती है, यहाँ ये सपोज ये आपकी थाइज है, यहाँ थाइज के पास अलग सा दिखेगा आपको स्वेलिंग टाइप का उभरा हुआ कुछ, तो इसको कहते हैं femoral hernia. फिर next is the umbilical hernia. Umbilical hernia मतलब क्या होता है, इंटेस्टाइन का कुछ पार्ट्स अम्बिलिकल कॉर्ड यानी कि belly button यानी कि जो नेवल पार्ट होता है नाभि, उससे बाहर आने की कोशिश करते हैं, ठीक है, इंटेस्टाइन आंत अतड़ियाँ जिसको आप कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज द hiatal और hiatus hernia, ठीक है। इसमें क्या होता है, स्टमक का कुछ हिस्सा अपने आप को ऊपर की तरफ पुश करने लगता है, ठीक है। स्टमक का कुछ हिस्सा ऊपर की तरफ पुश करने लगता है chest cavity के जगह पर, ठीक है। Chest cap push up into the chest cavity through the diaphragm. Diaphragm जब आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो कुछ ऐसा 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 स्ट्रक्चर होता है, तो डायफ्रागम से होते हुए स्टमक का कुछ हिस्सा खुद को chest cavity की तरफ पुश करने लगता है, यानी कि सीने की तरफ पुश करने लगता है, तो उसको हम कहते हैं hiatal hernia. Next is the incisional hernia, ठीक है। तो tissue protrudes through the site of abdominal scar, तो कहीं पेट वगैरह में एब्डोमेन रीजन में यहाँ से tissue बाहर आने लगते हैं, ठीक है, साइड से। नेक्स्ट इज द एपिगैस्ट्रिक, तो एपिगैस्ट्रिक hernia जो होता है ये belly button जो होता है और ब्रेस्ट बोन, ब्रेस्ट बोन के ठीक नीचे ही पोर्शन पे ये वाली hernia होती है, एपिगैस्ट्रिक hernia, ठीक है। नेक्स्ट स्पाइजेलिन hernia, एक below navel at the site of abdominal muscle, नाभि के नीचे, ठीक है, नाभि के नीचे पर यहाँ यहाँ मतलब नाभि के नीचे राइट साइड या लेफ्ट साइड पर एब्डोमिनल मसल्स के तरफ ये hernia होती है, इसको कहते हैं Spigelian hernia. Next is the diaphragmatic hernia, it is abdomen organ move into the chest through an opening in diaphragm. तो एब्डोमेन रीजन में जो भी ऑर्गन्स होते हैं, एब्डोमेन रीजन में जो भी ऑर्गन्स होते हैं वो क्या करते हैं, chest की तरफ खुद को पुल करने लगते हैं। डायफ्रागम में छोटे छोटे ओपनिंग्स होती हैं जो कि एयर एक्सचेंज हेल्प करते हैं, तो उससे क्या करते हैं, ये डायफ्रागमेटिक hernia में एब्डोमिनल ऑर्गन्स जो होते हैं, जो ऑर्गन एब्डोमेन में होते हैं, वो खुद को ऊपर की तरफ डायफ्रागम पोस्ट से खुद को chest cavity की तरफ पुश करने लगते हैं और फिर हिस्सा उभरा उभरा सा दिखता है, इसको कहते हैं hernia. These are the typesofhernia. तो ये हमारे hernia के types हैं। तो friends, this is all about today's video. Next video में हम इसको ठीक कैसे कर सकते हैं, इसके ट्रीटमेंट के सारे ऑप्शंस भी हम देखेंगे और ये किसको होता है किसको नहीं होता है। तब तक वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसी लगी वो भी बताइएगा। और हमारा यूट्यूब पे एक और चैनल है उसको भी देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक शेयर कर रही हूँ। चैनल पसंद आए तो उसको भी सब्सक्राइब कीजिएगा और ये इन्फॉर्मेशन भी लोगों तक शेयर कीजिएगा। Thank you very much. अगले वीडियो में हम इसके आगे के टॉपिक्स को कंटिन्यू करेंगे, इसके ट्रीटमेंट के बारे में, ठीक है। Thank you very much.